शुकर फूचे एंब इसमान के निखाली आपको ने भी दोस्ति पहुते हैं वो पूचे हैं मेरे कैसे अपने कमके निकालडों साथ शुक्रिकरण के निखिये शुक्रिकरण आइदिये के दोपीज स्काहिए इसमें फालोप मोलब आपको बताया है अर्फ वालेकृम जी आज हम अश्छफ चौधरी साथ ने हैं साम लेकृम साथ अवालेकृम साथ हमारे बहुत अच्छे दोस्त भी हैं आज हमने आपको कराची में पकड़ी लिया अच्छे नाप्ष हम एक धर सीयुत लिया पको नच्स? मेरे बाम पर सॉपश है कराची में और कराची बिल्कृम हो है कराची है अचासम पाता है कराची में आऄ अच्छें में बजा कवम विचा 225 में यही ज़े तो बेसे हो जागी है आपको याद होगा कमल के 1990 में जब मेरी एज उस वक्त 19 साल ये 20 साल थी मैं उस वक्त कराची में आया हूँ और ये अर्ली 90 के ये वह हाला थे जब कराची में निसानी फसादात होते थे नडाईया होते थे, जगड़े होते थे, मैंने उस वक्त एक इनिशेटिव लिया कराची में आने का और कराची में आई बीए मेंगे इडमिशन लिया मुझे याद है एम मैजिना रोड पहे टायर टायर जल रहे होते थे, कर्फ्यू लगे होते थे, तो जिस बंदे ने उस वक्त से कराची के साथ रुमैंस में हो, अब को कराची माशियला, इस वरी पीस्फुल सीटी है. पाकिस्तान का दिल है, दिमाग है, नर्व सेंटर है, आपका कमर्शल हब है, कराची में जो बिजनस निकलता है, वो पूरे पाकिस्तान को फीड करता है, वो पूरे पाकिस्तान को फीड करता है, मुझे इवन जो लहूर में भी बिजनस मिलता है, वो कराची से जेनरेट होता ह कुराची तो मेरे लिए इस लाहिक माई मैं कहता हूँ कि कुराची गरीब की माँ किसने ऐसे नहीं बोला था कि पूरे पाकिस्तान में किसी को कुछ ना मिले कुराची आजाए काम करने वाले को यहां काम ने तो I am in love with कुराची अश्रफ भाई I am sure के हजारन लोग जानते होंगे बलके लाखों लोग जानते होंगे के अश्रफ भाई अश्रफ साब जो है वो उन्होंने कहां से ट्रैविल शुरू किया मगर आज थोड़ा सा कुछ आप ऐसी चीज़ें भी शेयर करें आपका जर्नी आपने कहां से माशाला एक बहुत सक्सेस्फुल स्टोरी है अपने कहां से शुरू किया अच्छल आपके हर्डल्स है किस चीज ने इंस्परेशन दिया कि आज ये अश्रफ जो है वो दिनिया पर राज कर रहे हैं तो ज्यादा बोल दिया आपने अच्छा नहीं कर रहे हैं बिलकुल हमारी नदर म मेरी जो मेरी जो बैक गराउंड है मेरी जो रीजन है टोबा टेकसंग में चोटा सा गाउं है अच्छा टोबा टेकसंग और खानेवाल के संगम पे एक चोटा सा गाउं है वहां से मेरा तालग है और काफी बैकवर्ड एरिया था जहां से मेरा तालग था अब तो ख्यर डि यह अब को हमेशे जी समझता हूँ कि आ मैं बॉर्ण लगी परसर मुझे उस्ताद बहुत अच्छे जो अच्छे जो उस्ताद जो आपकी जिन्गी चेंज कर और उस्ताद आपकी जिन्गी तबाव निता हुआ है मुझे बच्पन में जो उस्ताद मेले गिसने प्राइमरी स्कूल जिसको करते हैं वो जो उस्ताद मेले उन्होंने मेरे अंजर कॉन्फिडेंस दिया अच्छा मैं तुकि इंतिहाई गरीब फैमिली का था कि मेरे एक उस्ताद मिले जिनों में इनका में मन्जूरन नजर बन गया कि यार इस बच्चे पर थोड़ी सी मेहनत करो ये निकल आएगा अच्छा बच्पन में आपको थोड़ी सी एप्रिशेशन चाहिए आपको अगर क अच्छा में आएवाद अगेन लगी कि मुझे एक ऐसे उस्ताद मिल गए जो मैं समयत हूँ कि हमारे स्कूल में सबसे अच्छी जिनकी इंगलिश थी यंग आदमी थे सूफी थे मजभी इंतहाई मजभी आदमी थे ठीक है उन्होंने एक तो हमें वो नमाज रोजे पे क्लास 6 से क्लास 8 तक हमारा मिडल स्कूल अब गवाओं से खतम हो गया ठीक है अब मैं किसी और स्कूल में जाना है तो साथ यह दूसरा गवाओं था वहां पे बस पे चड़के जाया कर ते हैं मेरी खुशकिस प्जिए आप देखें वहां पे जो प्लास 9 में मुझे टीचर मैं करता हूं कि जिसको कहते हैं जूल अफ द परसन अच्छा इतनी जबर्दस्ट परसनालिटी अब फौथ होगें अल्ला उनको जिननत बख्षे अब फौथ होगें बट उन्होंने जिस तरीके से मुझे उठाया जिस तरीके से मेरी अप्रिसेशन की है ते ये हमारा लाका न करता है कि यह यह गरीबों का बच्चा इसको थोड़ा सा पॉलिश करें इसको थोड़ा सा एप्लिशेट करें यह निकला आए ठीक है और उनकी ठीओरी मेरे उपर तो बड़ी अप्लिकेबल होगे मैं अपने स्कूल में मैट्रिक में फरस्ट आगया जो मेरे साथ अमीर और मुझे तो बड़े लोगों न इजट देनी शुरू का दी है हमें जिदिनके में पहली तका इजट नहीं था ठीक है उसके बाद जो है आपको एक ईजच की भी लख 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 एगा है यार आपकी इजच अपकी काबियत की वाज़़ते है उसको सस्टेन करना उसको चेलिक सिंग मैं इंक वो भी गव था वहां से कियए फिर मैं लहोर आ गया लहोर आकर मैंने एक प्राइवट इंस्टीूट में बीबी ए में एड्मिशन दिया था इस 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 इसप्राइब निया मैं साथिस्फाइब नहीं है कि यार मेरा मेरा कैलिबर जाता है और यह जो इंस्क्रिटूट है यह उस लेवल का भी है ज़ी है मेरी 100% free wave दी हुए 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 अच्छा बुक्स मुझे free दी हुए और नक्रा मेरा दाँ देखिए यार यह मेरे level का भी है ठीक है अच्छा मैंने क्या किया कि मैंने private BA किया अच्छा प्राइवेट BA करने के बाद अब मैं officially graduate जिसको कहते है क्योंकि वो उस BBA की डिग्री अभी रेकेगनाइज दी यह लेट 80s की बात एटी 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 नाइन की बात है मैंने उस private BA की बेस पे अच्छा मैं लाहूर से कराची आइब एका टेस्ट देने के लिए आया एटी नाइए जब मैं टेस्ट देनी आया मैं बड़ाए मासूम था अभी भी भी खर मासूमी है उस वक मेरी मासूमी यह देखिए कि मैं फर्स टाम कराची आया मैं रेलिवे स्टेशन पर उतरा तो उस दमाने में हालात बड़े खराब तो अच्छा मैं जब घर से आरहा तो मुझे सारे कहा रहा है वहां पर तो बंदों को आग लगा जैते हैं मार जैते हैं खुन खराबा कर्फी सारा कुछ आड़ा है तो आप किदर गा रहे हैं अच्छार गैने किसी की दिस तक लेज़ करा किया है ऊच्छा है पर रैलिवे स्टेशन पर तो मैं यहां पर पान की पीकें देखता हूँ मैंने सोचा है कि यहां पर इतनी कतलो गारत हुई है कि देखो आपको खून के खून यहां पर जिवारों पर नजर आ रहरा है खून है वोब बाद में किसी ने बताया कि यह पान होता है यह पान भी खुन की तरह का ही होता है है तो मैं आजब में आ गया मेरा में टैस्क दिया एक पड़ में 22 00 करणे क में इस इदारे में आउंगाओ इतना पैशन अग्रेशन फिरोसिटी इस पैशन के साथ मैं आप मैंने फिर सारा साल फोकस रखा, ड्रीम किया, मुझे रात को नील नी आती थी, मुझे आई बेगा कैंपस नजर आता हूँ तो जरात को सोते हुए ती कहते हैं, यह जो विज्वालाइजेशन की पावर है नहीं, बड़ी पावर होती है, कि आप एक चीज जो एक्विल होनी है इससे पहले वो दमाग में हो देखे वी जेख으ँ जितना मैं जतनी किसी की बर्णिंग डिजायर हो, आपको वो सारी चीज़ें उसी रहसाफ हो भते हैं, पालो कोलो कहता है कि जब आपकी बर्णिंग डिजायर हो, जब आपको खाब सोने ना दे, काइनात की सारी कुछें, आपके हक में साज़िश करते। और बढ़नेक्ट डिजाइर सबसे इम्पॉर्टन सी जाई नापकी कि जब यह हो तो आपको चायनात की सारी कुष में हैं अगले साल क्या हुआ साज़िश होगी। साज़ेश यह होगी कि IBA ने फर्स टाइम अपना टेस्ट लहूर में कंड़क्ट दू अच्छा ठीक है अब मेरे लिए और आसान था टेस्ट में लहूर में यह एंजड ग्रिंडलेज का प्रोग्राम था एंबिया बैंकिंग का फर्स्ट वैग्डा लहूर में हुआ बड़ा एक इंपॉर्टन बोड आता है मेरे लिए इसको आप कहते हैं कि आपको अल्ला टेस्ट करता है कि आप कितने पैस्ट लिए जिस सिदारे में मैं पढ़ रहा था उस सिदारे ने मुझे समेस्कर के स्टार्ट में पहले ही नोटिस दे लिया कि क्योंकि आप दिल चस्प अच्छा जब आप दिल चस्पी नहीं ले रहे होते हैं जब आप उस सिदारे को अपने स्कैंडर्ट से नीचे समरेते हो आप डेट कैसे आएंगे अब फाइनल एक्जाम में उदर मैनेजेरियल पॉलिसी का पेपर है एन उसी वाग आई बिया का टेस्ट हो या ना हो बट अगर नहीं जऊँग कब तह में दोका हैं अगर नहीं गए यह को अब आइसे मो스럽े रेकम आई हो क्या क्या मैं अजैड़ि कि मुझे लेना जाए en a7 अम अजये मैं नेकल कहा लिए में तो आइब आई बश्योमा का टेस्ट में बैट आई कर टेस्ट में ज़़िए अटैम् करके मैं वापस इंस्टिट्टूट जाता हूँ और में तो कहता हूँ अब मैं यंग था उस वक मेरी कितनी जा अचारा उन्निस बीच साल एज थी मैंने वो स्टूरेंट्स की तरह का बहाना बनाया कि सर वो मैं लेट हो गया था मेरी गाड़ी लेट हो गी ती मैं बिमार था इस तरह की चीज़ें की बट मेरी किसी दो निमाना था और ने कहाया कि तुम होई निकम में नलाया को फ्री में पढ़ रहे हो फ्री में पढ़ने गाफाई तुम्हें तो कुछ निए बना तुमारा है ठीक है अच्छा मैंने माजरत वाजरत की उने का अभी आप बाकी पेपर डे लो अगर उन में पास होगए तो हम आपसे कोई दुबारा टैम्ट कर वाएंगे इतने में मेरा आई बिय का जो रिटर्न टेस्ट था उसका वो पास हो जाता है अच्छा इंट्रिव्यू के लिए ही कि उन्होंने सोचा है कि यह अब आया होगा कि पेपर अटेम्ट करने की रिक्वेस्ट करने के लिए मैं मुझे कहने लगए यार आपके बाती ग्रेड भी को बहुत अच्छे नहीं आए तो आपको हमने विद्होल्ड कर लिए आपकी डिडरी हम आपको बीदे मैंने उनको क अच्छे लिए तो इस तरिक इस तरिक आई बीडरी में आगया है जोग पूछे है मैंने कैसे अपने खर्चे निकाले कैसे खर्चे किये जार आई बीडरी की एक फीज थी लिएंग स्टाइल था जैसे मैं पालो कोला का आपको बताया था ना कि अगर आपके ड्रीम्स फुक्ता हैं आपके अंदर आग लगी हुगा है काईनात की सारी कुवतें आपके हक में साज़िश करती हैं पता नहीं क्या साज़िश हो मुझसे तो किसने दो साल ना पैसे पूछे हैं ना किसी ने तो हॉस्टिल का खर्चा पूछा है बड़े आ अच्छा मैंने फिर फिर पंदरह साल यॉग किया नुपलिश निदिस्टी में तो हॉल मार्केटिंग कंपनी से लेकर ऐफ-i-m-c-gy में ऐफ-i-m-c-gy से लेकर वस्पिटैलिटी इंडिस्ट्टी में ऐस्पिटैलिटी से टेली कॉम में तो यह जो मेरा 15 साल का सफर है आज जब उसको देखता हूना 15 साल को, तो मैं समझता हूँ कि यह वक्त मैंने जाय करते हूँ, यह 15 साल जो मैंने नौकरी की है, 15 साल नौकरी करने के बाद मैंने एक डफ़ा सोल सर्चें की, कि यह क्या मैं अपना टाइम सही से गुजा रहा हूँ, यह जो 15 साल के तंप टाइम इस 15 साल में यह आपका लर्निंग प्रोसेस नहीं था कि आप अर इंडस्री का आपको नौकरी लर्न की आपने आप मनलता है, आप इस सेक्टर को समझ सके के और में। सेक्टर को समझ जाना और चीज है को आप सेक्टर के बाहर रहते हैं भी समझ लेते हो, बट जब आप जॉपे होते हो ना, आप नौकरी की ही लडने ही होते हो, नौकरी ही सीखते हो, 15 साल में मैं कभी भी अपनी जिम्दी में सैक्स्पाइब तो कभी में पुश नहीं को चै कि कर दो फराइड़ एफनें को आप ऐसे फुश होते हैं जैसे दुझा खाता कर भी मेंम्त अगें एδ।र को सारे साल अप इंक्रेमेंट्स की रहे हैं वह आपकी टंग भाओ यह आय हैं आप उसकी बैक बाइटिंग कर आप उसकी बैक बेक बैक शनी कर ग यह रहे हैं द जारा जो ऑफिशियल लाइफ होती है एंड आइ वस सिख अपिए अच्छा है 15 साल मैंने क्याम करने के जाए मैंने एक दवाद सोल सर्टी है यह मैं खुश्की हो दिए मुझे अल्ला ताल ने हर्ट चीज दिए मुझे अल्ला ताल ने हर्ट चीज दिए मुझे कार्णि को यहाद को लोगों को यहाँ तक खाने पीने की चीज दिए है वने लाखों में सैलरी ले रे हो प्रॉब्लम क्या आपको एक देन घी मैंने सोल सर्टी है यह मेरा प्रॉब्लम को सोचते हैं सोचते हैं सोचते हैं मैंनunda फॉँाल करें कवान सो niez कि मैं हूँ FREE बर्ड मैं किसी के इंडर ने काम पर कहूं मैं इम नाइप मेरे इंपलॉई टीक है मेरे बास के लिए ने मैं नाइप मेरे हूं कॉम्पूट्टेंट मैं उस्से ज्यादा हूगा केमिनुकेशन स्किलिस दो अस से ज्यादा होंगे ठीक है बॉस को मैं कहा दूगा कि बॉस यह जो चीज आप कर रहे है ना यह जिस को इस तरीके से करेंगे तो बहुत फायर होगा बेटर होगा जब आप बॉस से आउट्शाइन करते हैं ना वो जो एक बॉक है ना फॉर्टी एट लॉज आफ पावर जिसमें जो पावर्फुल जिन्दगी में होते हैं उसका पहला कानून यह होता है कि नेवर आउट्शाइन यूर मास्टर अच्छा और आप क्या कर रहे हैं यूर ट्र भी आउटी इना और तो मैं ग्रोड ही खिया तफ टाई मैंगे फे पहुंटा मैं इपने आउट पर रिटायर को रेटायर को जब टायर को था है जिनर ह्रिक्ताइब जो नवेंड अवर्ड इंट थे आउड तो जो आएट को फोल गुरूप में जो वाइरलेस का प्रोज़ जैसे ड्राइ क्लीन होते हैं, ठीक है. हमारा जणाब लंच मैरियड से आरहा होता है, कुटिंग के लिए हम मैरियड जा रहे होते हैं, अब एक बच्चा जिसने गुर्बत में जिल्वी गुजारी हो, उसके लिए यह साधिवी नियुए, एक्याय है, इतनी लगज़्री मैने लाइफ में बेढ़ी है, उपजनी था दिया। मैंने जब आनैयलेसस किया, जहाँ उते हमां मैं तो यह समझ से फ्री बर्ड, जमने पर थे और कोई और सही किसी मुदा धर सकता हूरा हूरा। अपनी मर्जी से उठना चाहता हूँ, अपनी मर्जी से मैं कपड़े पहना चाहता हूँ, अपनी मर्जी से मैं सोना चाहता हूँ, अपनी मर्जी से मैं ट्रेवल करना चाहता हूँ, मुझे कोई ये न कहे कि तुम कराची के उजा रहे हैं, मुझे कोई ये न पूछे कि आपक में क्या काम है, ठीक है, मैं क्राटी आगया हूँ, वन वे टिकर लेकर आया हूँ, कितने दिर रहना है अपनी मर्जी पर रहना हूँ, कोई मैं किसी को जवाब देना हूँ, जब दिल करेगा वापस चलेगा, ठीक है, अपनी मर्जी से मैं जिस होटल मैं ठहरू मैं रह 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 कौन सी फ्लाइट पर जाना है अपने इमर्टर से जा रहा है अब मेरी ना ये नीड्स थे ये नीड्स कोई सब एक ही सूरत में पूरी हो सकते हैं कि अगर आप अपने बिल्नस के बिल्कुल से करें अपने बहुत सब खुद बने दिए हैं मैंने 2008 के एंड पर अपने आपको ल कुछा से बहुता हैंड उम्हाट को पर अपने लिघए और ल॥क्त कर नहीं होगे अपने हैं आपको से लिए नोगरी व्हाला बंदा हमेशा हैंड दाले ले गल्ले उसमेशा रहे हैंड प्र सोचा कि एक ही काम कर सकता हूं मैं इड्रीमसेल कर सकता हूं प्र्वाएव आप पूरे किये हैं जो पूरे कर रहा हूं यह मैं लोगों को भी सिखा करता हूं कि यार गुर्बत आपकी किस्मत में लिखी होती है यह लाचारगी आपकी किस्मत में लिखी होती है यह आपके हाथ में आपने खुद लिखनी होती है किस्मत आप खुद बनाते हो अगर मेरे जैस मुझे कौन से सुरखाब के पर नहीं तो इसके हैं यह मिशन लेकर मैं फिर कॉपट सेक्टर ने आ गया और मैंने अपने आपको लाउंच किया एज़ा एज़ा ट्रेनर मैं प्राइमरिल मैं मार्किटिंग कार दूए एज़ा है अपने अपना फोकस नेरो डाउन करते जाते हो आपकी सेल उतनी बढ़ती है जितना आपका ब्रैंड बिल्ड होता है सेल आपकी उतनी बढ़ती है मैंने प्राड़क्ट अपने ये डिवलप की कि मैं सेल्स ट्रेनर हूं अब सेल्स ट्रेनर हूं तब यहां पर एक मार्किटिंग का प्रिंसिपल आता है 22 Immutable Laws of Marketing एक बुक है बड़ी जबर्दस बुक है आपने अगर नहीं पड़ी तो मैं पढ़ हो अभी जाकर आज पढ़ना हुआ ठीक है उसकी एक और बुक है 22 Immutable Laws of Marketing 22 Immutable Laws of Branding दोनों किताबें परें ठीक है अलरीज और जैक्ट्राउट की बुक से उसमें वो कहता है कि फोकस की बात को उसमें मतलब उसका सारज उसका फोकस ही फोकस पे हो कि जितना फोकस अब नेरो डाउन करते जाओगे आपकी सेल उत्ती आपकी ब्रैंड झाल फोकस अबुरा ने बुर्क इंसकी ना एंड इसका सासा कारओब करेंड जी इसना ला पूस्रेंड यृघ ए उसमे prec correct लाइ बहुत एंड नेरे वर गुड्गा спрос अठाक के जीम कर लियाए बहुत आएंड मेरे पास कामल साभ आप तो मेरे सफर से इना मेरे सफर में जब हम वो इमेल निकालते थे 2008 से साथी है 2008 से जब लोग हमें कहते हैं कि आप spamming करते हो spamming करते हो spamming पर भी आएंगे वो आपने questions जरूर पूछ लेना spamming पर spamming पर मेरे बड़े जबर्दस व्यूस हैं जी मैंने बड़े लोगों को shut up call दिया spamming अच्छा मैंने डे वन से focus कर लिया Pakistan's first sales trainer कि अभी तक ट्रेनर आया है नी पाकस्तान में sales था social media पे हमने shameless self promotion स्टार्ट कर दिया shameless self promotion पे आपने सवाल मुझे पूछ लेंगे कि कही रह ना जाए यह मैं चाहता हूँ कि जो हमारी वीडियो को देखेंगे यह concept उनके लिए बड़े इंपॉर्टन इस यूद के लिए बड़े इंपॉर्टन इस shameless self promotion यह आपने पूछ लेंगे Middle East का ब्लॉग है beth.com उन्होंने मुझे अप्रोच किया कि यार इस बंदे की Facebook और LinkedIn और Twitter पेस बड़ी बड़ा टैलका मचाया हुआ पाकिस्तान से इसका इंट्यू करते है उनका मुझे PR Department कॉल करता है आपका हमने इंट्यू करता है उन्होंने मुझे सवाल बेजी है मैंने उसका जवाब करके बेज उन्होंने जो मेरा introduction लिखा beth.com उन्होंने introduction एमेट एमेट सही सही है उसके बाद आई बेकम पाकिस्तान नमबर वन से उसका रुपर कामा साथ अभी तक ने पर बिजनस नी है सही है बट मैंने नमबर वन यहां पर बुपर वो हिस्टी में कुप बाजशा था क्राउन सर पे पहन रहा है कामाय उसके आई को कर बाद शाथ यह कर द Louisiana की इसके लडाई होरी टेबल के बैठे है सारे भाई कर बैठे बैठे है कि किसका मेरत बनता आप कैरीजि की मेरा मेरत बनता यह कह रहा है उस्वाद embedded क क्राउन उफ़ाया सर पे र府 रक लिया झाल रहा है। य। जो भी अभी मेरे सब लड़ेगा य। भी फ्रइटेनी एगांटाने विभी रखकी पर रखकी। उठाया पर रखकी लिए। सरभ आपके सरपे ने कुछ थाज कि ताज नहीं रखा है। ताज आपको पकड़ कर रखना पड़ता है। और उसके बाद हिम्मत है दो चीन लो, ठीक है, मैंने ये ताज उठा लिए, उसने उठाया नहीं था, पड़ा था, वेकार पड़ा था, उसके उपर मटी वटी मैंने जाड़ी उस सर पर रख लिया, and I became Pakistan number one sales trainer, and it was still my dream, और आज, actually, reality में, मैं Pakistan का number one sales trainer, जितना business इस वक्त मेरे पास है, अल्ला का शुकर है किसी बंदे के, किसी trainer के पास नहीं है, हमारे हाँ ना जिस trainer के पास 10-12 दिन का business होता है, वो अपने आपको heavily deployed करता है, on average मेरे पास 15-17 दिन का business हो, ठीक है, मैं कराची, लहौर महीने में कई की दफ़ा हिट करता हूँ, जो जो ड्रीम आपका होता है, अगर आपने किसी जी से focus कर लिया और उसके पीछे पाउलों के तरह पड़ गए है, लिटीन जाने एक कामजाबी है, आपके कड़म के लिए, यह मेरा सफर है जी, कुलास वन से, जिसको पंजाबी में कची जमात कैनी तक कॉत हैं? कुछ जमात से लेकर अभी तक पाकिस्तान ग हैर यह मेरा सफर है जी, इसमे बड़ी मुष्खलाइट है ग Window, बहुत last right now takich भ Universum. अठीस हों कि आपने माशायललक कां से शिशन किया। अच्छा, इस तरह मैनेज करते हैं आप बेक टो बैक, मैं आपको आपको अबज़र्व कर रहा हूं, आपके वीडियोज भी देखते हैं, आप बहुत बिजी होते हैं, इस तरह आप परसनल लाइफ को और चीज़ों को मैनेज कर रहे हैं पर्सनल लाइफ को अन लोगों के लिए जो अब प्रोफेशन में आ रहे हैं उनके लिए बहुत बड़ा सवाल है उनके पस मासेवा एक्सक्यूजिस को और कुछ नहीं होता तो हम यह समझना चाहरे हैं कि यह आप कैसे मेलिज़ कर देख आपने एक्सक्यूजिस की बात की बड़ी जबर्लस बात की सेल में न मैं खास तोर पे यंग स्टरल को बताता हूँ जब सेल की टेनेंगरी हो रही होती है एक वक्त में आप एक काम कर सकते हैं, या सेल कर सकते हैं, या एक्सक्यूज़ कर सकते हैं, या एक्सक्यूज़ कर सकते हैं, एसा हो भी सकता है, एक वक्त में आप दो काम करें, सेल और एक्सक्यूज़ एक वक्त में एक काम कर सकते हैं, ठीक है, मैंने एक्सक्यूज़ को पीछ आप जिदर बैठे हो ना काम शुरू कर ठीक है मुझे याद है कि जब मैं स्टार्ट किया है तुल फ़सर एट में मेरे पास जो मुबाइल फोन था जब मैंने अपना बिजनस स्टार्ट किया मेरे पास जो मुबाइल फोन था वो इस काबल नहीं था कि मैं किसी को दिखा सकता ठीक है ¿ ‫एक्षब रगे को डििन कर आदेज नहीं कि अगप पा इन अग वाटства का लग साइलेंग हैं भी उसको मैं साइलन ऐचार्टाटाए जेये में डालता है मेरेजान नेखलेका ना डिकाए एक आप किसी तू को इतखा लूग को देखा है जो मुझे मुझे पेले बिजनेस काट दें, मुझे बाइक दें, मुझे गेल दें, फिर मैं जाके करूँगा मुझे प्रोफाइल दे दें मैंने ऐसे दोगों को देखा है, बिल्कुल कि उनको कुछ भी ना दें, वाटो कहेंगे, बस मैं कर रहा हूँ सब मैं कल AKD Group of Companies में मुझे इनवाइट किया हूँ था, वहां पे जो HR Director थे, शिमायल, रूवी साथ, बड़ी जबरदस्त बाद, वो दो कहा है कि उनको शेकरखन दूखाने का बड़ा शोग है, कहीं निकले office से बाहर तो एक बच्चा है, उसने सर के उपर ना वो पूरा ठैला अज़ा से बनाया हो उसमें शेकरखन दूखा इनों ने उस बच्चे को रोका और उससे कहा के बटा आदा किलो ना मुझे शेकरखन दूखा उसने चार शेकरखन दी उठाई उसको काट का मिसाला वगरा लगा कर दे दिया, इनों ने कहा जब आपने तोला तो है नहीं उस इन पॉला पठान बच्चा है तो फ़ाड़ों से आते हैं चोटे चोटे और 15, 20 साल में यहां पे कोई होटल बना कर बैठा, कोई पूरी ट्राशपोर्ट बना कर बच्चे हैं उस बच्चे ने कहा है के मेरे पास तो टराजू मिया लेकन मुझे इतना पता है कि मैंने तोला यह इतना ही होगा तो इसने कहा कि मुझे कैसे पता चलेगा कि आपने सही तो लाओ उसने साथ ही कोई दुकान थी तो उसके पाथ तराजू था वो प्लेट वहां लेकर गया इग्जेक्टली पूरा होगा यह रूमिसा मुझे कहते है कि यार उस बच्चे से ना मैंने जिनकी के एक हक्कीकत समझे कि अगर आपके पास कोई चीज नहीं है ना तो इसका मतलब यह रही का अपने काम नहीं करें तराजू आएगा उसके जो वेट साएंगे तो फिर केलेंगे नहीं जालो किसी को थोड़ी सी शकरखंद ज्यादा चली जाएगी किसी को थोड़ी सी कम हो जाएगी बट उसे पता है कि यार यह पांच किलो के शकरखंदी है तो इसकी दस प्लेटें बनी है तो रूमिसाब जिक उनके एच आच डिरेक्टर हैं आप तभी भी सब्सक्राइब करते हैं यह चीज मैंने बहुत लेट सीखी कि मेरी आप जो वीडियो देख रहे हैं सोचल मीडिया को यह मैं दो साल थे वीडियो का बनाने का सोच रहा है कि मेरे पास इस तरह का एक कैमरा होगा पूरा मेरे पास लोजिस्टिक्स होंगे ठीक है पूरा स्टाफ होगा यह एड़िट करेगा वैगरून म्यूजिक चलेगा टाइटल पेज बनेगा जो दो साल में एक सोचता रहा कि कैमरा कहां से लो कितने का होगा हम तो वर्ट्यूल काम करते हैं मेरे इसे काहां से काऊच आउटो करेगी मेरे तो डीक देंदा चार बंदें डीक हां से कासब करेंगे ठीक है अएक दिन मैंने सोचा के यार या यार ये तो मज़ा नहीं आया ये प्रफेक्शन के चक्र में दो साल लिए मैं लहुर एरपूर्ट पर बैठा वेव आई कि याद अभी वीडियो बनेगी और अभी डालूगा भी डालूगा तो मैं जाना कैमरा अन किया मॉबाइल का उधर भी वीडियो बनाई बलके मैंने कैमरा ऐसे किया हूँ मुझे पता भी था कैमरा ऐसे करना है कैमरा अन किया मैसेज दिया फेस्बॉक पर डाल दिया और लोगों से का यह पहली वीडियो है मुझे सब फीड़बैक देदेना कि इसकी वाइस कैसी है मैंने प्लेस्मेंट सही की हुई है सब्सक्राइब रIGHस्वाया कि मैंने बता दिया कि मेरे पास कोई स्टाफ नहीं है case के वह एक गूज़्यूस आ है कौन्टेंटियो और अपकी वीडियोग लगा दिया करें है हुई है मुझे दुनिया भर से मनसीग एंगा है मुझे कई ब्रेंड्ड में कॉन्टेक्क्त जिए है Якसे आपको विडियो को स्पॉंसर करते ते से आप ग्रोंड में हमारा लोगों लगा दिया करें हम आपको स्पॉंसर करते हैं अपकी वीडियो को अभी वो टेलर ही है बात के मैं चाहता हूँ कि ऐसा ब्रैंड हो जो मेरे साथ वो टैली भी करें तो यह इस तरीक ऐसे जी मैंने तो आपने आपको कभी हैंडी कैप ने समझा कि यह चीज मेरे पास नहीं है कि अभी इसाट कोई है अभी आप कहते हैं कि यह मैंने च्छीज करना लग लगे दिखेंजी ड्रीम के बगएर तो इनसान होते हैं जी है ड्रीम बड़ा इंपोर्टन्ट है, मेरा भी ब्रीम है. मैं पिछले दिनों एक वाक्षप करवारा था, मैं ड्रीम पे फोकस कर रहा था. लडकों गृुरी, यह मेडिकल रेप्स थे, मेडिकल रेप्स को मैं ड्रीम यह दिखा रहा था कि तुम जैसे ही लोग होते हैं, तुम जैसे ही लोग होते हैं, तुम जैसे ही लोग होते हैं, तुम जैसे किस-किस में डियक्टर मार्केटिंग बनने का खाब देता है, तुम खाब ही जोगे हैं, तुम खाब ही जोगे हैं, तुम खाब ही जोगे हैं, तुम खाब ही जोगे हैं बालो की मखलूका, जानदार मखलूका इस में पौत शामल नी इस में बेक्टेरिया शामल नी इस वे ख़ादे गुर्णे वाले हैं, रिंगने वाले हैं, कीडे। मकौरेअं जंगलों में, सुमंदर में, आसमानों में यह वो जानवर हैं तो एक टांग का दो आटांग का चार परों का दो परों का इस तरह यह जानवर, एक पॉइंट सेवन मिल्ययों है और एक इनसान है, जो चीज इनसान को एट पॉइंट सेवन मिलियन में डिफरेंशियेट करती है ना, वो ड्रीम होता है, इनसान को पता होता है, कि मैंने पाँच साल बाद जाना है, जानवरों को नहीं पता है, कि शाम को क्या खाना है, अखलाकिया, ये सारी चीज़ हैं, कुटे को आप अखलाकिया सिखा देंगा, ये यहां पर आखलाकिया सीख जाएगा, खाना सामने पड़ा होता है, नहीं खाता है, उसको बता दो कि खाना तुमने नहीं खाना, तुमने नहीं खाना, तुमारा खाना उधर रहोना, तुमारा खाना उधर रहोना, तुमारा उ और जन्रों में वो ड्रीम हो अगर आपका ड्रीम नहीं है तो आपका शुमार शायद दूसरी साइड पे होना शुरू हो बिलको ड्रीम है जी बच्पन से ड्रीम था और वो ड्रीम आज अल्ला का शुकर है कि वो ड्रीम मैं देख भी रहा हूँ अगला ड्रीम यह है कि अभी तो पाकिस्तान में मैं समझता हूँ कि बड़ा प्टेंशिल है इतना प्टेंशिल है पाकिस्तान में कि आप सोच भी नहीं सकते होगे कि यह मुल्क हमारा कितना ज़केज मुल्क है इसमें इतना प्टेंशिल है हमारी टेनिंग इंडस्ट्री को 10% टैप हुई है, 90% को प्टेंशल अभी अपने मुल्क में है, मैं समझता हूँ कि आज इस पाकिस्तान में 20 सेव्ट टेयनर आ जाना सारे ख़ब गाएंगे, इतना बिजनस है, पूरे पाकिस्तान में जो बिजनस करने वाले टेयनर है ना 10 से 12 टेयनर है, ठीक है, और ये 20-22 को मुल्क है आठाए, 20-22 टोड का मुल्क जहां पर हर बंदे को तर्भीयत चाहिए, हर बंदे को ग्रूमिंग चाहिए, गरीब से लेकर अमीर तक, पी एंच से लेकर पार्लिमेंटेरियन तक, प्रेजिजेंट तक आपको प्रेजिजेंट को भी ये बताना पड़ता है कि ड अपने चोटे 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 दुमिंगेंटेरियन तक पर बिजनस में हो रहता है, तक है, मेरी जो जिस वर ड्रीम है, मैं चाहता हूं कि अगले कोई 4-5 साल गूम मेरे पास एक टीम होड टेनर तक है, और मैं सीनियर टेनर उनको लीड कर रहा हूं तक हम पूरी इंडस्ट् थोड़ा से एंटर्टेन्मेंट के लिए पॉसिबल है, कि आप 9-5 है, बंदा बोर हो गया तो उनको उद्रा हसा दिया, और आपका कॉंटेंट जो है ना वो सेल होना चाहिए, कॉंटेंट से ही कंपनी को फाइदा होता है, और आपक्टिविटी में सारा दिन लगा देते है जिए कश्टियां बन दी, जहाज बना दिये, कश्टियों जहादों की लड़ाई करवा दी, अजीब किसम की त्रेने की चल लगी होती है, हमारा फोकस भी कॉंटेंट बेस्ट हैं हम भी गुबारे फ्रवा देते हैं बट वो आपने पैटरन डिस्करब करने के लिए, पैट हम ट्रेनर हैं, मैं चाहता हूँ कि मैं अपने जैसे कोई आठ से दस ट्रेनर प्रोडूस करता हूँ, ठीक है, और मैं उनको फिर पीछे जाकर मैं उनको सुपरवाइज करूँ, उनके लिए बिजनस डिवलप करूँ, जब मैंने बिजनस स्टार्ट किया था 2008 में उस वाट म हमें ही इतना बिजनस है, कि जो गलोगल मार्किट जहां पर मदल अमेरिका है, यॉरप है, सेक्टूरेटेड मार्किट है, आप एक नई मार्किट में जा गर कंपेट करना शुरू का अधरते हों, आपको जीरो से स्टार्ट करना पड़ता है, पाकिस्तान में तो आपको कोई बिजनस स्टार्ट कर दे हैं, जिधर भी है, चाह प्लैनिंग से करें या विडाउट प्लैनिंग करें, आप यह लोग इतने हैं ना, और फिर हर्डल्स नहीं है, पाकिस्तान में बिजनस स्टार्ट करना बहुत असाल है, आप इतर बाहर दुकान खोलें, ना कोई लैस चाहिए होगा आपको रिजिस्टर होना है, तक्सेशन करना है, यहां पर आप मैं करता हूँ यह हम इस वक होटल में बैठे हैं, आप साथ वाले कॉर्टनर पे जो प्लॉट है, होटल बनाना शुरू कर दे हैं, जब होटल आपकी चौथी मंदर पे पहुंच जाएगा नब टिकेट रास्ते में तो इतना मैं सा चाहिए हो काम करना बहुत आप असान है। जो सब्पने बैठी को मैं पूछring छेन घए पूँर्ण कॉशन क करना है, जो लोग पक्राष्ण कि ऐस बहुत पील देद犯। में परकिस्तान में कामियाब नहीं होते ना वह बहाने बना रहाइख है? वह अंदर से निकम्मे होता है, वह अंदर से हारे हुए लोग होता है ईजरने अस मलक कोई भी स्टार्ट कर लिए जाया है। मैं तो आसे घ snare से लोगों को से जनी मिलता हूने जो एरो पठाहिए में जो 7-7 को बहुते हैं। पिशावर और चार सद्दा आते हैं उनको जब वहां से चले के पता भी नहीं होता है रहना हिदे रहे है। धीक है.. कोई है अपने कजन के साहते ही कोई अपने खाला के साहते है जो पुराने बंदे आया होते हैं, उनके साथ जमीन पर सोना शुरू कर देते हैं और अगले दिन एक ब्रश होता है, एक पॉलिश की डिविया होती है, रोड पे बच्चा ख़ड़ा होता है जिविया होता है, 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 जिविया होता ह अपनी मेहनत से यह लोग प्याट जाते हैं तो मैं समयता हूँ कि पाकिस्तान इस ब्यूटिफुल कंट्री इसकी जो डैवर्स्टी है यह आपके बिजनस का आपका एक्जामिन बनती है तेंक यू सो मुझ सर्थ हमने आपको पता है एक एक असोसिएशन स्टार्ट की आपको आपने वेलकम किया और आपने बहुत अच्छे तरीके से इसको एक्सेप्ट किया यह एक असोसिएशन और टेक्नालोजी की हमारी कोशिश है कि एक प्लैटफॉर्म डिवलप कर लें जहां पे हम सब एक जगह पे हो और उसमें डिवर्सिफिकेशन हम लोग इसलिए रख रह सेपोर्ट की इन सब चीजों की ज़ुरूत पड़ती से लिए हमने तमाम सेक्टर को एक जगह जमा किया ताके हम मिल जुल के काम करें एविन हेल्ट सेक्टर को भी हमने एड़ किया हुआ है तो आपको यह हमारे यह स्टेप जह है यह आप क्या समझते हैं कि तो आपका जो इस एबसुल्टली वेंडर फुल इस एक जूर्फ लिए और उसमें जू है कि उसमें साड़ टैकीज नहीं तो यह उसकी ब्यूटी है कुछ लोग समयते हैं कि या अश्रफ चौधरी का उस ग्रोप में क्या तालग है व्लाँ को तालग है व्लाँ का क्या तालग है यह ट्र अग्रीजेत होने चाहिए। मैं इसकी बıtबाता है। मैंने और आर्टिकल भी देखा था गम नम किसी बंदे का आरटिकल था, मुझे उसका नाम याद नहीं आरहा। कोई शेडलॉक करके किसा रर किसा है? गुम नाम बंदा था जिसने आर्टिकल लिखता था जिसने मेरा जिकर भी किया था कि अश्रफ चौरी तो सीवी बेजता है ये किताबें बेजता है तो इसका क्या तर लगा पहले तो मैं कैमरा के सामने बोल दो कि सीवी का कोई बिजनस नहीं हमारा है हम लोह की हल्प करते हैं जितने पैसे हमें आते हैं असमें ख़ता है इस नॉन प्रॉफिटेबल मेरा एक्ट्वल बिजनस सेल्स टेने होता है एड़ूकेड पीपल अव चाहु जासे कर ने किताब बेचने की बात है किताबे हम बेचते ही नहीं मेरी किताब The Craft of Selling Yourself यह फ्री कर दी मैनिज है। जिनों ने खरीदनी है वो Amazon पे जाते हैं। वो पाकिस्तानी Amazon वैसे भी अफोर्ड नी कर पाते हैं। वो पूरी दुनिया में मेरी किताब भिक रही होते हैं। जो लोकल जो हमारी पॉपुलेशन है उसके लिए मैंने उसका पीडिया वर्जिन फ्री कर दिया है। Craft at the rate ashrifchaudhary.com पे आप ब्लैंक एमिल बेजें। किताब आपको विदन फाइव सेकंड आ जाती है। मेरा क्या रोल उसमें बनता है। दूसरे का क्या रोल बनता मैं आपको वजब बताता हूँ। एक साइंटेस्ट था। उसका नाम था निकोला टेस्ला। उस साइंटेस्ट की कुई हंडर्ड अफ इन्वेंशन की था। यह बल्ब आप देख रहे हैं। इसका रियल इन्वेंटर निकोला टेस्ला था। था। थामस एडिसन इन्वेस्टर था। रेडियो जिस बंदे ने इजाद किया मारकोनी नहीं था। मारकोनी इन्वेस्टर था। एंटेपनियोर था। जो उसका इन्वेंटर था निकोला टेस्ला था। ठीक है निकोला टेसला की सेंकडों इजादाता है गड़ अनफर्टिनिटलि उसे एक फन् नहीं आता है वो फन क्या था? तू मॉनिटाइज यूर टैलेंट, तू कमर्शिलाइज यूर टैलेंट, तू मर्चेंडाइज यूर पैशन, आप उसको कनवर्ट नहीं कर पाते थे डॉलर्स भी, टैलेंट बहुत है, जीनियस था, तूसका टैलेंट, थामस एडिसन और मारकोनी इस तरह क यार निकोला टैसला की डैथ होती है, तीन दिन बाद महलेदारों को पता चलता है कि यार इदर कमरे में कोई बद्बू आ रही है, कमरा ठोला गया, तोड़ा गया, अंदर एक बंदा मरा हुआ हुआ है, पुलीस बुलाई गई, पता चला कि यार, वो जब उसके पेपर शे पर देखे, यार यह तो कुछ साइंसदान लग रहे है, कुछ मैथिमेटिक्शन लग रहे है, वो धूनते धूनते पता चला है कि यार यह तो कुछ निकोला टैसला बंदा है, निकोला टैसला दुनिया का अजीमत्री साइंसदान था है, जो इंजिनरिंग के स्टूड़न् रूल यह था कि never outshine your master अगर अपने ताकत गेंड करने never outshine your master and I use to outshine my master तो से लिए मैं as an employee भी काम लिए अपने हमाद है इसी author का इसी book में एक law है और वो law है law number six is court attention at all cost अगर आगे बढ़ना है कोट अटेंशन एड आल कॉस्ट यही चीज यह जो अटेंशन है ना यह सेल्ज में कनवर्ट मैं टैकीज को मैं यह बता सकता हूं थिया तुम ने यह मुबाइल बना लिया एब बना ली इसको जब तक यह बिकेगी नहीं ना इस यूजले साहिए इविन इसको पिच कैसे करना सर इसको पिच कैसे करना है इसके पोजिशनिंग कैसे करनी है इसके आपने युनिक सेलिंग प्रोपोजिशन कैसे आपने करनी है इसको देचना कैसे है ठीक है तो जब तक आप एक सेल का बंदा टैकीज को यह नहीं बताएगा यह जीनियस आप होंगे अपने फिल्ड में हो भीएप बिखिटी नहीं है इसी तरीके से आप आपने को एप बना दिया बैक नहीं रहा इस्क्राइप इवन बनने के वक्त हमें आलसेज हुए अभी होदी के लोगे इससे यह औरगनाइजेशन यह एसोसेशन इसमें की जाना आए ठीक है वैसे कंपेटिशन आए वैसे भी ना ओर एफेक्टिवनेस ला ठीक है दूसरे को फता होता है ते यार एक कंपेटिशन एक और चीज आगी है तो हम तो वेलकम कोलते हैं के चलें जी मिलके करें और मेरा यह एक और बिलीव भी है के हर इनसान किसी ने किसी तरह अब टेक्नोलोजी से कनेक्टिव है आज कर दोर में हमारे डियने का हिस्टा बन गया ठीक है कल मुझे हमने ना हमारे पर वर्टसर पर बहुत सारे ग्रूप से हैं इन फेक होता ही है कि जिस ग्रूप की भी इस कंपनी की वनों टेनिंग करते हैं ना तो उसना में एक वर्टसर पर गोल पना इचा है उसमें किसी बंदे ने को कॉमेंट किया के यॉर हैवें गट डबल स्टैंडर्स अगर अगर आप उर्दू में बोले ना तो मुनाफकत का है मैं समझता हूं कि मेरा फैन जो है कैसा है जो मुझे उसका रोल मॉडल जिससे वह इंस्पायर हो रहा है वो मुनाफक भी इंस्परेशन ले रहा है हमारी टीम ने उसको वैटसरेपक के ग्रुप से डिलेट कर है हम इमीज़ेट एक्शन है उसने कही ऐसा ही कॉमेंट के फैस्बुक के पेज पे लिख आग वह सर मैं तो आपका बड़ा फैन हूँ और आपकी टीम ने मुझे फेस्बुक पे भी ब्लॉग कर दिया है और वाटसैप से भी ब्लॉग कर दिया है तो सर आपकी टीम तो तो ट्रेनिंग की जुरूरत है मैंने से पूछा कगे आप को याद होगा आपने क्या लिखा था मैंने असे कही यही लिखा था कि यृव डबल स्टैंडर्स पहूं एउड़ स्टैंडर्स आप जिल एस से कहा था तो खाओ है ο इस को आप फॉलो क्यों जहाएँ डबल स्टेंडर वाले बंदे से क्या सीख हो गया? डबल स्टेंडर इसीख हो गया? Do you want to learn double standards from me? कहा रहा जी नहीं. मैंने कहा हमारी टीम ने तो बहुत अच्छा गया है. They protected you from from a wrong learning. ठीक है? कहा लगा जी मैं बहुत आपके पे जाकर learn किया है. मैंने का तुम learn किया है, तो at least learn to respect something. ठीक है? जिस बंदे से आप learn करते हो ना, उसको फिर ऐसे नहीं करते कि तुम मुनाफर दे. तो हाँ, अगर आपको कोई एहसास हो गया है कि हमारी टीम ने आपके साथ सही किया है और आप अपने बहेवियर को modify कर सकते हैं, मुझे बता दो, मैं अपनी टीम को कह दोगा, आपको unblock कर देंगा, उसने बकाइदा है, भुखिलोटी फिल की कि नहीं, मुझे आप अपने पेज पे वापस ले आए, मैं उसको learn करते हैं, सही है. तो, कावल साथ, जो हमारी social media policy है ना, हम कभी भी haters को अपने page पे टॉलरेट नहीं है, यह page उन्होंने like किया, hate नहीं किया, like का button दबाया है, hate का button नहीं दबाया है, hate का button है भी नहीं है, तो अगर आप मेरे page पे like करके आ रहे हैं ना, तो आप, you will have to behave like a decent person, मेरे साथ आप argue करें, मेरे साथ आप अपना point of view share करें, but the moment you sound arrogant, the moment you sound rude, मेरे घर में आका मेरे साथ बत्तमीजी करें, मैं कब तक मैं बत्तमीजी करें? सार, हमारे मार्शरे का तो actually dilemma यह है, कि जहां हम देखते हैं कि कोई काम कर रहा है, तो हम लोग के एक specific तबका है, मैंने देखा था कि अपनी सतार EDI साथ के पीछे भी बड़ी बाते होई थी, instead of के, हम लोग कंट्रिब्यूट नहीं कर सके, कम असकम हम तारीफ कर लें, मगर हमसे तारीफ भी नहीं होती है, मैं समझता हैं कि लोगों के दिल ही कम हो गया है, अफदुस्तार EDI जैसा बंदा, ये सदियों में आता है, पर इसमें कोई शर्त नहीं है, सब थैंक्यू सो मच, आपने टाइम भी है, मुझे पता आपकी फ्लाइट भी है, आपकी फ्लाइट भी है, मुझे जाती तरह बहुत था आपसे मिलने का, बहुत सीखने का, मैं ये समझता हूँ कि आज का जो हमारा कंटेंट है, इससे ना सिर्फ लोगों सबसे पहले तो मैंने सीखा है, मुझे बहुत सारी चीज़ों का नहीं बता था, मुझे इसे लोग मिल रहे हैं, जिनसे मैं बहुत सारी मुझे आप लगी नहीं करेंगे, मुझे अभी तक यह नहीं बता था, कि अपनी ओर्गनाजीशन की वैल्यूएशन की सरह की जाती है, और मैंने तब यह समझा के नहीं, हमें टेक में हर सेक्टर के लोगों को डालना चाहिए, बिकाज हमने हर एक चीज़ को समझा है, तो थैंक यू वेरी मच सर्थ, पिर इंशालला जरूर लाहर आएंगे, तो आपके साथ खाना खाएंगे, तो यीज़ झीज़े हैं अघा कि क्या खाएंगे,